UP-Bihar से लेकर दिल्ली-एनसीआर तक प्रचंड गर्मी का कहर है। पूरा उत्तर भारत गर्मी से तप रहा है। ऐसे में चिलचिलाती गर्मी से राहत भरी खबर आई है। जी हां, केरल में monsoon ने दस्तक दी है। आईएमडी ने आधिकारिक तौर पर इसकी घोषणा कर दी। केरल में monsoon समय से 2 दिन पहले आया है। केरल के कई शहरों में जोरदार बारिश हुई है। बताया जा रहा है कि साइक्लोन रेमल की वजह से दक्षिण-पश्चिम monsoon ने गुरुवार को केरल तट और पूर्वोत्तर के कुछ हिस्सों में समय से पहले दस्तक दे दी है। मौसम विभाग ने अनुमान जताया था कि 1 जून को monsoon की दस्तक होगी, मगर पूर्वानुमान से 2 दिन पहले ही monsoon ने दस्तक दे दी। माना जा रहा है कि दिल्ली-एनसीआर में 30 जून तक monsoon दस्तक दे सकता है। वहीं महाराष्ट्र में 5 जून तक इसके पहुंचने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो चक्रवात ने monsoon के प्रवाह को बंगाल की खाड़ी की ओर खींच लिया। यह पूर्वोत्तर में समय से पहले monsoon के दस्तक देने का एक कारण हो सकता है। चक्रवाती तूफान रेमल रविवार को पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के तट से टकराया था। इसकी वजह से बंगाल से लेकर बांग्लादेश तक में भारी बारिश हुई थी और कई लोगों की जान भी गई थी। आईएमडी के मुताबिक दक्षिण पश्चिम monsoon केरल में दस्तक दे चुका है और 30 मई 2024 को पूर्वोत्तर भारत के अधिकांश हिस्सों की ओर बढ़ गया है। इससे पहले 15 मई को मौसम विभाग ने monsoon के 31 मई को केरल में दस्तक देने की घोषणा की थी। केरल में पिछले कुछ दिनों से भारी बारिश हो रही है, जिसके परिणाम स्वरूप मई में अतिरिक्त बारिश दर्ज की गई है। केरल में monsoon के आगमन की सामान्य तिथि 1 जून और अरुणाचल प्रदेश, त्रिपुरा, नागालैंड, मेघालय, मिजोरम, मणिपुर व असम में monsoon के दस्तक देने की तिथि 5 जून है। माना जा रहा है कि बिहार, झारखंड और बंगाल समेत पूर्वोत्तर भारत में जल्द ही गर्मी से राहत मिलेगी। monsoon को लेकर आईएमडी ने अलर्ट भी जारी किया है। आईएमडी ने केरल के 7 जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। monsoon की वजह से केरल में भारी बारिश जारी है। इसकी वजह से राजधानी तिरुवनंतपुरम सहित प्रमुख शहरों में जलभराव हो गया है। तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, पठानमठिता, अल्लापुजा, कोट्टायम, एर्नाकुलम और इडुक्की सहित 7 जिलों में अलर्ट जारी किया गया है। जून और जुलाई को कृषि के लिए सबसे महत्वपूर्ण monsoon महीने माने जाते हैं, क्योंकि खरीफ फसल की अधिकांश बुआई इसी अवधि के दौरान होती है।